नमस्कार दोस्तों, आपका सोना किचन में स्वागत है। आज हम बना रहे हैं कैरामलाइज्ड मखाने, जिसके लिए हमने एक कटोरी मखाने, एक कटोरी गुड़ तोड़ के ले लिया है और 2 चम्मच घी लिया है। एक कढ़ाई लेंगे, आधा चम्मच घी डाल देंगे। घी मेल्ट हो गया है, अब इसमें हम मखाने डाल देंगे। अब इसे हमें धीमी आंच पे भूनना है। इसको हमें चलाते रहना, नहीं तो ये जल जाएंगे। 4 से 5 मिनट हो गए हैं, मखाने हमारे रोस्ट हो गए हैं। इसको रोस्ट होने की पहचान है कि इसको हाथ से तोड़िए, ये टूट जाए आसानी से तो इसका मतलब ये रोस्ट हो गए। अब इसे हम बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में हम आधा चम्मच घी डालेंगे। घी पिघल गया है, इसमें हम गुड़ डाल देंगे। इसको धीमी आंच पे पकाना है मेल्ट होने तक।
गुड़ हमारा पिघल गया है, इसमें झाग आने लगा है। अब इसमें हम मखाने डाल देंगे। गैस को बंद कर देंगे। मखाने हमारे अच्छे से कोट हो गए हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसको हमने ग्रीस कर लिया है घी से। अब इसमें हम अपने मखाने को फैला देंगे, नहीं तो ये चिपक जाएंगे। मखाने हमारे रेडी हैं। इसको ठंडा होने पे सर्व करें। आप इसे किसी भी टाइम खा सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी स्नैक्स है। ये बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी को बहुत पसंद आता है।